Hello my dear student, welcome to my YouTube channel Shiksha with Asha. आज मैं आप सभी को NCERT series class six to twelve geography cover करवाने जा रही हूँ, जिसमें आज हम पढ़ेंगे सेवेंथ क्लास के चैप्टर नंबर थ्री के बारे में। ठीक है, तो आइए geography के चैप्टर नंबर थ्री का नाम पहले जानते हैं। तो हमारा geography का चैप्टर नंबर थ्री का नाम है, थ्री का नाम है हमारी बदलती पृथ्वी। कि किस प्रकार जो हमारी पृथ्वी है उसमें बदलाव होता है, चाहे वह तापमान से हो, चाहे वह दाब से हो, चाहे वह ज्वालामुखी से हो या जलवायु से हो, किस प्रकार हमारी पृथ्वी में बदलाव आता है। तो आज हम ये जानेंगे कि, कि आपदा आने से हमारी पृथ्वी में बदलाव आता है, कि किस किस प्रकार हमारी पृथ्वी में बदलाव आता है। तो आइए हम जानते हैं। स्थल मंडल अनेक पृथ्वी में विभाजित होती है। जो स्थल मंडल है वो अनेक प्रकार के प्लेटों में विभाजित होती है, जिसे हम स्थलमंडलीय प्लेटें कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थलमंडलीय प्लेटें कहते हैं। तो स्थलमंडलीय प्लेटें किसे कहते हैं? स्थलमंडल अनेक प्लेटों में विभाजित होती है। जो हमारी स्थलमंडल लेयर्स है वह अनेक प्लेटोज में डिवाइड होती है, उसे स्थलमंडलीय प्लेटें कहते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि ये प्लेट हमेशा धीमी गति से चारों तरफ घूमती रहती है। जो हमारी पृथ्वी की लेयर्स के अंदर, स्थलमंडल के अंदर जो प्लेटें हैं वो धीरे धीरे धीमी धीमी गति से घूमती रहती हैं। प्रत्येक वर्ष केवल कुछ मिलीमीटर के लगभग कि कुछ मिलीमीटर तक ये घूमती है। पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति के कारण ऐसा होता है। यदि आपसे पूछा जाए तो जो स्थलमंडल में प्लेटें हैं वो गति करती है या नहीं? हाँ, वो गति करती है। तो किस प्रकार गति करती है और क्यों, उसका क्या रीज़न है? तो उसका रीज़न है उसके अंदर मैग्मा होने के कारण वह धीमे धीमे गति करती है। पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता है, मतलब एक सर्कल के रूप में घूमता रहता है और इसके अंदर प्लेटें पाई जाती है, जैसे कि क्रियाकलाप में दिखाया गया है। ओके बच्चों, तो अब नेक्स्ट जानकारी हम देखते हैं कि जो प्लेटें होती है, प्लेटें किस गति के कारण पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन होता है। जो प्लेटों के कारण हमारी पृथ्वी में किस प्रकार की क्या बदलाव आता है, आज हम जानेंगे। पृथ्वी की गति को उन बलों के आधार पर विभाजित डिवाइड किया जाता है जिसके कारण ये गतियाँ उत्पन्न होती है। जो हमारी पृथ्वी है उसमें अलग-अलग प्रकार से गति होती है, तो उनके आधार पर हमने इसको डिवाइड किया है।
जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में मतलब अंदर के भाग में घटित होती है, मतलब जो मूवमेंट पृथ्वी के आंतरिक भाग में होता है या बल उत्पन्न होता है, उसे अंतर्जनित बल या एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं। एंडोजेनिक फोर्स मतलब अंदर की द्वारा लगाया गया बल। ये जो बल पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होता है, कहाँ पर उत्पन्न होता है? ये पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होता है। इन्हें बहिर्जनिक बल या एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? जो बल पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होता है उन्हें बहिर्जनिक बल या एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। अंतर्जनिक बल किसी कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं तो कभी धीमी। आकस्मिक गति का मतलब होता है कभी बहुत तेज तो कभी धीमी गति उत्पन्न करता है। भूकंप एवं ज्वालामुखी जैसी आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी की सतह पर अत्यधिक हानि होती है। यदि कभी भूकंप या ज्वालामुखी तेजी से आती है तो इसमें क्या होता है कि वह गति से काफ़ी नुकसान झेलना पड़ता है। तो आज हम देखेंगे इसके बारे में और पढ़ेंगे कि जो पृथ्वी की गतियाँ हैं वो किस प्रकार की होती हैं। पृथ्वी की गतियाँ अंतर्जनिक बल होता है और एक होता है बहिर्जनित बल। अंतर्जनिक जो पृथ्वी के अंदर लगता है और बहिर्जनिक जो पृथ्वी की सतह के बाहर लगता है बल। ये आकस्मिक बल होता है और पटल विपूर्ण बल होता है, मतलब बाहर की तरफ लगता है इसे बल। इसे आकस्मिक बल से ज्वालामुखी आती है, भूकंप आता है, भूसंकलन जैसी आपदाएँ आती है। और पटल विपूर्ण बल से पर्वत निर्माणकारी बल, जो पर्वत का टूटना बनना इससे होता है। और अपरदन निक्षेपण का मतलब होता है नदी का बहना, पवन, बहुत तेज हवा चलना, समुद्री तरंगों लहरों का आना और हिम नदी बर्फ़ का पिघलना, बर्फ़ का जमना इसके अंदर आता है। तो अब क्या जानते हैं, आज हम सीखेंगे इसमें कि एक रंगीन कागज़ की छोटी सी गोली लीजिए और इसे जल के आधे भरे बीकर में रखिए। यदि आप रखेंगे तो देखते अब क्या होता है। इस बीकर को तिपाही पर रखकर गर्म करें और जल गर्म होने पर पानी देखें कि जल गर्म जल की परतों साथ कागज़ की कागज़ की गोली भी ऊपर उठती है और ठंडे पानी की परतों के साथ वह गोली नीचे बैठती है और पृथ्वी के अंदर स्थित पिघलता है तथा मैग्मा भी इसी प्रकार की गति करता है। तो आपको पता चल गया होगा मैग्मा भी इस प्रकार की गति करता है। तो आइए जानते हैं जो स्थलीय मंडलीय प्लेटें होती हैं वो क्या होते हैं तथा किन्हें कहते हैं। स्थलीय मंडलीय प्लेटें भूपर्पटी मतलब पृथ्वी के अंदर जो भूपर्पटी होती है उनकी बड़े एवं कुछ छोटे कठोर असमान आकार की प्लेटें होती है। तो कुछ छोटी छोटी प्लेटें होती है, कोई बड़े आकार की प्लेटें होती हैं, जिन पर महाद्वीप एवं महासागर की सतह टिकी होती है। जो हमारे महाद्वीप होते हैं और महासागर की सतह टिकी होती है।
तथा हम देखेंगे इसमें, आइए नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं, जिसमें इसमें बताया गया है कि जो ज्वालामुखी भू ज्वालामुखी भूपट्टी पर खुला एक ऐसा छिद्र होता है जिससे पिघलते हुए पदार्थ अचानक निकलने लगते हैं। जब वो ज्वालामुखी हमारी फटती है तो उसके ऊपर एक जगह होती है, उससे कई गैसेस निकलती है, राख निकलती है, उसे क्रेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रेटर के नाम से जाना जाता है। तो इस वाले हिस्से को हम निकास या वेंट कहते हैं और जो इसके अंदर से लावा निकल रहा है उसे हम लावा कहते हैं। इसको हम प्रॉपर्टी कहते हैं, इसे हम मेटल कहते हैं, जो मैंने कल आपको क्लास में पढ़ाया था कि मेटल किसे कहते हैं। इसी प्रकार स्थलीय मंडल प्लेटों के गति करने पर पृथ्वी की सतह पर कंपन होती है। कंपन मतलब प्लेटों का कांपना। कंपन पृथ्वी के चारों ओर गति कर सकता है। इस कंपन को हम भूकंप कहते हैं। अक्सर आप देखते हैं भूकंप आते रहते हैं। तो भूकंप किन रीज़न से आते हैं कि प्लेटों की स्थलीय मंडलीय प्लेटों के गति करने पर पृथ्वी की सतह पर कंपन होती है। इससे वह चारों ओर गति करते हैं और भूकंप की संभावना उत्पन्न होती है। कभी ये प्लेट ज़्यादा गति करते हैं तो अत्यधिक भूकंप से नुकसान होता है। कभी ये टू पॉइंट वन फोर से लेस देन फोर से लेस देन रिक्टर स्केल पर मापे जाते हैं। तो भूकंप को किस पे मापते हैं? रिक्टर स्केल पर मापे जाते हैं। ये भूपट्टी के नीचे वह स्थान है जहाँ पर कंपन आरंभ होती है, उसे उद्गम स्थल केंद्र कहते हैं। क्या कहते हैं? उद्गम केंद्र कहते हैं। एक क्वेश्चन आपसे ये बन सकता है, किस जगह पर भूपट्टी के किस जगह पर जहाँ पर कंपन शुरू होती है उसे उद्गम केंद्र कहते हैं। उद्गम केंद्र भू सतह पर उसकी निकटतम स्थान को अभि अधिकेंद्र कहते हैं। इंग्लिश में इसे एपिसेंटर के नाम से जाना जाता है। अधिकेंद्र से कंपन बाहर की ओर तरंगों के रूप में गमन करती है। जो अधिकेंद्र में कंपन होती है वो बाहर की तरफ कंपन करती है। अधिकेंद्र के निकटतम भाग में सर्वाधिक हानि होती है। अगर ये बाहर की तरफ कंपन करेगी तो उससे बहुत सारी हानि का सामना करना पड़ता है। ये अधिकेंद्र से दूरी बढ़ने के साथ भूकंप की तीव्रता धीरे धीरे कम हो जाती है। जब इसकी दूरी, भूकंप की दूरी बढ़ती जाती है तो उसके निकट वाले स्थान पर उसकी धीरे धीरे तीव्रता कम हो जाती है। तो आइए अब इसके बारे में हम देखते हैं कि ये क्या है। ये उद्गम, जिस ये कोई प्लेट है तो उद्गम केंद्र कौन सा होता है? ये उद्गम केंद्र होता है। वह स्थान जहाँ पर भूकंप उत्पन्न होता है वह भूकंपीय ऊर्जा का उद्गम केंद्र कहलाता है, जहाँ से भूकंप उत्पन्न होता है। इसे हम प्लेट सीमा कहते हैं, इसे अधिकेंद्र कहते हैं और इस वाली सतह को हम भूकंपीय तरंगें सभी दिशाओं में बाहर की ओर निकलती हैं।
तो अब इसमें हम देखेंगे कि शब्द की उत्पत्ति किस प्रकार हुई है। हमने देखा जैनिक मतलब उत्पत्ति, किसके बाद एंडोजेनिक अगर लिखते हैं तो एंडोजेनिक होता है। एक्स को उत्पत्ति करते हैं तो एक्सोजेनिक होता है। एंडो मतलब होता है अंतर की ओर, एक्सो मतलब होता है बाहर की ओर। ये क्रियाकलाप आपको करके देखना है कि एक बर्तन लेना है, उसे जल से भरकर ढक्कन से बंद कर दे और जल गर्म करने के लिए रख दे। आप कुछ मटर, चम्मच और मोती ढक्कन के ऊपर रखें दे और आप क्या देखते हैं, जैसे ही जल में उबाला आता है तो ढक्कन भी हिलने लगता है। जो वस्तुएँ आपकी ढक्कन के ढक्कन के ऊपर रखी है उनमें कंपन होने लगती है। दाने नीचे जाते हैं और चम्मच के कंपन से ध्वनि उत्पन्न करते हैं। इसी भांति जब भूकंप आते हैं तो पृथ्वी भी कंपन होने लगती है। तो ये आप ज़रूर करके देखिएगा। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा कि जो भूकंपीय तरंगें होती है वो कितने प्रकार की होती है, वो हमारी तीन प्रकार की होती है। आइए देखते हैं। पहली है हमारी पी तरंगे तथा इसे अनुदैर्ध्य तरंगे कहते हैं। सेकंड है एस तरंगे जिसे अनुप्रस्थ तरंगे कहते हैं। थर्ड है एल तरंगे जिसे पृष्ठीय तरंगे कहते हैं। इन तरंगों के गुणधर्म विश्वकोश से ज्ञात करने का प्रयास कीजिए। ठीक है, आपको इसका प्रयास करने की किस प्रकार ये तरंगे उत्पन्न होती हैं। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा कि यद्यपि भूकंप की भविष्यवाणी संभव नहीं है, लेकिन यदि हम लोग पहले से तैयार हों तो हम प्रभाव को निश्चित रूप से कम किया जा सकता है। किस किस प्रकार से हमें हानि होती है भूकंप के आने से पहले तो हम उसका बचाव कर सकते हैं। स्थानीय लोग कुछ सामान्य तरीके से भूकंप की संभावना का अनुमान लगाते हैं कि कब किस तरह से भूकंप किस आ सकता है। जैसे जानवरों के व्यवहार का अध्ययन कि जानवर ज़्यादा भौंकते हैं, चिल्लाते हैं तो उनसे भी हमें पता चलता है कि कि भूकंप आने वाला है। तालाब में मछलियों की उत्तेजना, कि मछलियों का फड़फड़ाना, सांपों का धरातल पर आना, इससे भी हमें पता चलता है कि भूकंप आ सकते हैं। भूकंप का मापन एक यंत्र से किया जाता है जिसे हम भूकंप ले, लेखी कहते हैं। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वैसे भी भूकंप वाला चैप्टर है तो रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। भूकंप की तीव्रता हम किस पे मापते हैं? रिक्टर स्केल पर मापते हैं। जिस भूकंप की तीव्रता 2.0 अथवा उससे कम होती है उसका प्रभाव न के बराबर होता है। यदि जिस भूकंप की तीव्रता 5.5 या 5 से ज़्यादा होती है तो वे वस्तुओं के गिरने से क्षति पहुँचा सकता है, मतलब नुकसान पहुँचाती काफ़ी। जिस भूकंप की तीव्रता 6.0 अथवा उससे अधिक होती है वे अधिक शक्तिशाली होते हैं। जिसकी तीव्रता 7.0 होती है तो वो अधिक होते हैं, वे सर्वाधिक शक्तिशाली समझा जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा वो स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो आइए हम इसके बारे में पढ़ते हैं। भूकंप भुज में भूकंप एक वास्तु स्थिति अध्ययन, किस प्रकार हम भूकंप के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। भुज में भूकंप के झटके आए थे तो 26 जनवरी 2001 को भुज शहर में रिक्टर स्केल पर 6.9 की तीव्रता वाला भूकंप आया। फिर स्वार्थिक स्कूल स्वार्थिक प्रभावित हुआ। इसमें क्या हुआ, 971 छात्रों एवं 31 शिक्षकों की मौत हो गई इस भूकंप से। ये अत्यधिक प्रभावशाली भूकंप था। इससे क्या हुआ, भुज में निराशाजनक राहत मिली। भूकंप के तीन दिन बाद भी हर व्यक्ति तक भोजन, कंबल, दवाइयाँ आदि न पहुँचने के बाद भी हालत चिंताजनक होते गए वहाँ पर। नेक्स्ट है भुज की तबाही। फोन लाइन, जल पाइपलाइन, विद्युत स्टेशन, संचार लाइन सभी अवरोहित हो गई, बंद हो गई तथा उनको काफ़ी नुकसान वहाँ पहुँचा। शहर के अब पढ़ेंगे हम शहर। शहर में आग लगी। चारकोल एवं अंगीठियों के पलटने के बाद अनेक स्थान पर आग लगी तथा उन्हें बहुत हालत नुकसान झेलना पड़ा। भूकंप के प्रभावित क्षेत्र में आपातकालीन की घोषणा कर दी। राष्ट्रपति ने आपातकालीन स्थिति की घोषणा की। तो एक क्वेश्चन हमारे ये भी बनता है कि आपातकालीन की घोषणा कौन करता है, तो वह करता है राष्ट्रपति करता है। मुख्यमंत्री के केंद्र से अपील। गुजरात सरकार ने इस संकट का सामना करने के लिए केंद्र से वित्तीय सहायता मांगी। वित्तीय होता है पैसे की सहायता मांगी। ओके बच्चों, तो नेक्स्ट और चलते हैं हम कि क्रियाकलाप आपको करके देखना है कि भूकंप के भूकंप के पश्चात समाचार पत्रों के मुख्य समाचारों के रूप में दिया गया है। भूकंप एवं वस्तु स्थिति अध्ययन पढ़े, इस घटना के अनुसार श्रेणीबद्ध करें। सेकंड है, कल्पना करें कि यदि स्कूल समय के बीच में अचानक भूकंप आ जाए तो आप अपनी सुरक्षा किस प्रकार करेंगी। तो इसको आपको बताना है कि आप किस प्रकार करेंगे। तो आइए मैं आपको बताऊं भूकंप से बचाव की तैयारी आप किस प्रकार करते हैं। सुरक्षित स्थान, रसोई के काउंटर या मेज के नीचे, दीवार के अंदरूनी कोने में आप जाकर उधर बैठ सकते हैं, खड़े हो सकते हैं। इनमें दूर रहें। आग वाले स्थान से, चिमनी के आसपास, टूट सकने वाली खिड़कियों से, दर्पण से, तस्वीरें या फ्रेम से, इससे आपको दूरी बना के रखनी है। पहले से तैयार रहें।
अपने अपने दोस्तों एवं पारिवारिक सदस्यों के बीच में जागरूकता फैलाएं, मतलब उनको भी इससे बचने, सुरक्षा तथा किन किन चीज़ों से हमें दूर रहना है उसके बारे में आप उनको भी बतलाएं। नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा मुख्य स्थलाकृतियाँ की मुख्य क्या चीज़ें। अपक्षय और अपरदन नामक दो प्रक्रम द्वारा दृश्य भूमि लगातार विघटित होती है, मतलब टूटने लगती है तथा उन्हें नुकसान पहुंचता है। पृथ्वी की सतह पर शैलों के टूटने से अपक्षय की क्रिया होती है। यदि चट्टानें टूटती है तो वह अपक्षय कहलाता है। भूदृश्य पर जल, पवन, हिम विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले क्षय को नुकसान, क्षय को अपरदन कहते हैं। तो मैंने अभी आपको बताया अपक्षय और अपरदन में क्या अंतर है। तो अपक्षय वह होता है जब पृथ्वी की सतह पर शैलों, चट्टानों के टूटने से अपक्षय होता है और भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले क्षय को अपरदन कहते हैं। नेक्स्ट है वायु। वायु जल अपरदित पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं और फलस्वरूप एक स्थान पर निक्षेपित करते हैं। अपरदन एवं निक्षेपित के प्रक्रम पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी की भूमि पर स्थलकृतियों का निर्माण करती है, अलग अलग क्रियाओं का निर्माण करती है। नदियों के कार्य, क्या आप बता सकते हैं हमारी नदियों के क्या क्या कार्य होते हैं? नदियों से, नदियों के जल से दृष्टि भूमि का अपरदन होता है। जब नदियाँ किसी खड़े जल वाले स्थान से कठोर जल शैल या खड़े ढाला वाली घाटी में गिरती है तो वे जलप्रपात बनती हैं। जब जल, जब नदियाँ इसमें गिरती है तो ये जलप्रपात बनाती हैं। हमने पढ़ा जब नदियाँ क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वह मोड़दार मार्ग में बहने लगती है, कभी इस दिशा में बहने लगती है तो कभी इस दिशा में बहने लगती है। नदी के इन्हीं बड़े मोड़ों को विसर्प कहते हैं। क्या कहते हैं? विसर्प कहते हैं। इसके बाद विसर्पों के किनारों पर लगातार अपरदन एवं निक्षेपण शुरू हो जाता है। विसर्प लूप के सिरे निकट आते जाते हैं। समय के साथ विसर्प लूप नदी से कट जाते हैं, एक अलग अलग झील बनाते हैं। जब ये कोने से कट जाते हैं तो सब अपनी अलग अलग झील बना लेते हैं, जिसे चाप झील कहते हैं। कभी कभी नदियाँ अपने तटों से बाहर बहने लगती है, इसलिए निकटवर्ती क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। मुख्यतः बाढ़ आने का सबसे बड़ा रीज़न यही होता है कि सर्प चार झील का अपनी नदियों से बाहर आना। बाढ़ के कारण नदियों के तट के निकटवर्ती क्षेत्र में महीन मिट्टी एवं अन्य पदार्थ का निक्षेपण हो जाता है। मिट्टी बाढ़ के साथ आती आती कहीं और जम जाती है। ऐसी मिट्टी या पदार्थ को अवसाद कहते हैं। क्या कहते हैं? अवसाद कहा जाता है।
इससे समतल उपजाऊ बाढ़कृत मैदान का निर्माण होता है। नदियों की उत्पत्ति तटों का तटबंध कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? तटबंध कहते हैं। समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदियों का प्रवाह मतलब नदियों का बहना धीमी हो जाती है तथा नदियां अनेक धाराओं में विभाजित हो जाती है। आइए अब हम पढ़ेंगे जिस प्रकार आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि नदियाँ किस प्रकार टूट जाती हैं। देखिए जिस प्रकार मैंने अभी आपको बताया, इसे विसर्प कहते हैं, इसे तटबंध कहते हैं और ये बाढ़कृत मैदानों में नदियों द्वारा निर्मित स्थलीय कृति होती है। ये क्या आप जानते हैं विश्व में हजारों छोटे जल प्राप्त जल प्रपात है। सबसे ऊंचा जलप्रपात दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला का एंजेल जलप्रपात है प्रपात है। अन्य जल जलप्रपात उत्तरी अमेरिका में कनाडा तथा संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर स्थित नियाग्रा जलप्रपात है जलप्रपात है और अफ्रीका में जाम्बिया और एवं जिम्बाब्वे की सीमा पर स्थित विक्टोरिया जलप्रपात है। क्या आप इन जलप्रपातों के नाम याद करेंगे? तो जलप्रपात जल पर्याप्त किस तरह का होता है? तो आइए हम पता लगाते हैं। ये नीबिया का जलप्रपात है। क्या आप इसका पता लगा सकते हैं? क्या आपने कोई जलप्रपात ऐसे देखा है? यदि देखा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट अब हमारा कि जिसकी वितारिका कहते हैं, जहाँ या नदियाँ इतनी धीमी हो जाती है कि अपने साथ लाए मलबे का निक्षेपण करने लगती है। प्रत्येक वितारिका अपने मुहाने का निर्माण करती है, मतलब डेल्टा का निर्माण करने लग जाती है। ये अपने जल के साथ काफ़ी मिट्टी लेके आती है, जिससे हमारे मुहाने मतलब डेल्टा का निर्माण होता है। सभी मुहाने के अवसादों के संग्रह से डेल्टा का निर्माण होता है, सभी मिट्टी से, जैसे इस चित्र में दिखाया गया है कि वितारका होती है, छोटी छोटी वितारका मतलब मिट्टी के टुकड़े होते हैं, खाली जगह होती है, जुड़कर मुख्य नदी है जो ये उसका निर्माण करके मुहाना मतलब डेल्टा का निर्माण करती है। आइए इस डायग्राम की ओर चलते हैं। इसे कहते हैं स्टॉक, इसे कहते हैं तटीय मेहराब, इसे कहते हैं समुद्री गुफा। तब समुद्री तरंग के कार्य के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं, तो आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। इसके कार्य क्या क्या है। समुद्री तरंगें के अपरदन एवं निक्षेपण तटीय स्थलीय कृतियों से बनाते हैं। समुद्री तरंगें लगातार शैलों से टकराती रहती हैं, मतलब चट्टान जो होती है उससे समुद्री पवनें टकराती रहती हैं, जिससे दरार विकसित होती है। समय के साथ ये बड़ी और चौड़ी होती जाती है।
इनको समुद्री गुफा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? समुद्री गुफा कहते हैं। इन गुफाओं के बड़े होते जाने पर इसमें केवल छत ही बचती है, जिसे तटीय मेहरबान कहते हैं। लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देती है। किसे तोड़ देती है? छत को भी तोड़ देती है और केवल दीवार ही यहाँ पर बसती है। दीवार जैसी इन आकृतियों को स्टैक कहते हैं, स्टैक। समुद्री जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर उड़े हुए, उठे हुए होते हैं तथा इसमें ऊँचे शैलों तटों को समुद्री भर्क कहा जाता है। समुद्री तरंगें किनारों पर अवसाद जमा कर समुद्री पुलिन का निर्माण करते हैं। इस प्रकार इस समुद्री पुलिन का निर्माण करते हैं। हिम नदी के कार्य। हिम नदी अथवा हिमानी बर्फ की नदियाँ होती है। हिम नदी अपने नीचे की ओर, नीचे की कठोर चट्टानों से गोलाश्मी मिट्टी और पर्वतों को अपरदित कर देती है। गोलाश्मी मिट्टी या पत्थरों से भूदृश्य का प्रदान करती है, भूतपूर्व डेल्टा का निर्माण करती है। हिम नदी गहरे गड्ढों का निर्माण करती है। पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ पिघलने से उन गड्ढों से जल भर जाता है तथा इसके अंदर जल का जल भरने लगता है और वह सुंदर झील बन जाती है। धीरे धीरे करके वह सुंदर झील का निर्माण हो जाता है। हिम नदी के द्वारा लाए गए पदार्थ जैसे छोटे बड़े शैवाल, रेत एवं तलछट मिट्टी निक्षेपित हो जाती है, जम जाती है। ये निक्षेपित हिमनदी जलोढ़ का निर्माण करती है। किसका निर्माण करती है? हिमनद जलोढ़ का ये निर्माण करती है। ठीक है, तो आइए अब नेक्स्ट पर चलते हैं। क्या आप सभी रेगिस्तान देखेंगे? बालू टिब्बे के कुछ चित्र एकत्रित करने हैं आपको। रेगिस्तान के पवने अपरदन एवं निक्षेपण का मुख्य कारक है। रेगिस्तान में आप छत्रक के आकार के शैवाल देख सकते हैं। ठीक है, सामान्यतः छत्रक शैवाल कहते हैं इसे। पवन शैवाल के ऊपरी भाग की अपेक्षा निचली भाग को आसानी से काटती है ये, इसलिए ऐसे शैवाल के आधार शीर्ष एवं विस्तृत होते हैं, काफ़ी फैलाव में होते हैं। पवन चलने पर मतलब हवा चलने पर साथ साथ रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाता है। जब पवन का बहाव रुक जाता है, मतलब जब हवा रुक जाती है तो यह रेत गिरकर छोटी पहाड़ बनाती है, छोटा सा पहाड़ का निर्माण करती है, जिसे हम बालू टिब्बा कहते हैं। जब बालू कण महीन एवं हल्के हो जाते हैं, जब ये बालू बिल्कुल हल्की सी हो जाती है तो वायु उसको उठाकर अत्यधिक दूर ले जाती है। जब ये बालू कण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित हो जाती है तो उसे लोअस कहते हैं। तथा चीन में विशाल चीन में विशाल लोएस निक्षेप पाए जाते हैं।
अक्सर चीन में ये देखने को मिलते हैं। तो आइए अब NCERT मतलब chapter नंबर सेवन के हम क्लास सेवन्थ के चैप्टर नंबर थ्री की ओर चलते हैं, जिसमें हम अभ्यास से क्वेश्चन के बारे में जानेंगे, जिसमें हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन हमारा क्या है, प्लेटें किस प्रकार घूमती हैं। पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति के कारण पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता है। जिस प्रकार मैंने अभी आपको बताया कि जो हमारा मैग्मा है इस लेयर के अंदर घूमता रहता है। ये हमेशा ये हमेशा धीमी गति से चारों तरफ प्रत्येक वर्ष में केवल कुछ मिलीमीटर के लगभग घूमता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, बहिर्जनिक एवं अंतर्जनिक बल क्या है? तो बहिर्जनिक बल को जल के आंतरिक भाग में घटित होता है, मतलब ये आंतरिक भाग में पाया जाता है, उन्हें अंतर्जनिक बल कहते हैं। जो आंतर्जनिक बल आकस्मिक गति करते हैं, ज़्यादा गति करते हैं तथा कम गति करते हैं। बहिर्जनिक बल वह बल होता है जो पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होता है, उन्हें बहिर्जनिक बल कहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अपरदन क्या है? भूपृष्ठ पर मतलब भूमि पर बहता हुआ जल, पवन, हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाला कटाव, छटाव अपरदन कहते हैं। नदियों द्वारा वी आकार की घाटी का निर्माण होता है और पवनों द्वारा बरखान एवं छत्रक शैल का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाढ़कृत मैदान का निर्माण किस प्रकार होता है? कभी-कभी नदियां अपने तटों से बाहर बहने लगती हैं, फलस्वरूप निकटवर्ती क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। बाढ़ के कारण नदियों के तटों के निकटवर्ती क्षेत्र में महीन मिट्टी जम जाने के कारण इन पदार्थों का जमाव शुरू हो जाता है। ऐसी मिट्टी पदार्थों को अवसाद कहते हैं। इसमें समतल उपजाऊ समतल उपजाऊ बाढ़कृत मैदानों का निर्माण करती है। इसमें हम डेल्टा का भी निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, बालू टिप्पा क्या होता है? जिस प्रकार मैंने अभी आपको बताया है, बालू टिप्पा निर्माण किसे कहते हैं? बालू टिप्पा निर्माण किसे कहते हैं? तो वह मध्यस्थलीय भागों में पवनों के द्वारा रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहाकर ले जाती है। जब पवनों का बहाव रुकता है तो ये रेत गिरकर छोटी पहाड़ी बनाती है। इसको हम बालू टिब्बा कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? बालू टिब्बा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समुद्री पुलिन का निर्माण किस प्रकार होता है? जैसे मैंने आपको नेक्स्ट ही पैसेज में पढ़ाया था कि इसका निर्माण किस प्रकार होता है। जब समुद्री किनारों पर समुद्री अवसाद जमा हो जाते हैं और समुद्र का कुछ भाग समुद्र से कटकर एक झील का रूप लेता है, उसे पुलिन पुलिन समुद्र पुलिन समुद्र कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जिसमें अभी हमें दे रखा है सही गलत की पहचान करें। इनमें से कुछ कौन से समुद्री तरंग का की विशेषता नहीं है? क्या वह किनारा उसकी विशेषता नहीं है? क्या वह शैवाल उसकी विशेषता नहीं है? या समुद्री गुफा इसकी विशेषता नहीं है? तो इसका आंसर क्या है बच्चों? शैवाल। कि शैवाल इसकी समुद्री तरंगों की विशेषता शैवाल नहीं होता, शैवाल तो एक चट्टान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हिम हिमनद की निक्षेपण विशेषता क्या है? क्या वह बाढ़कृत मैदान है? क्या वह पुलिन है? हम बता सकते हैं क्या वो हिमोढ़ है? तो आइए इसका पता लगाते हैं कि इसका आंसर क्या है हमारा। तो इसका आंसर है हिमोढ़। क्या है बच्चों? हिमोढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की आकस्मिक गति के कारण कौन सी घटना होती है? क्या वह ज्वालामुखी आती है, वलन आता है, बाढ़कृत मैदान होते हैं? तो वहाँ पर वो ज्वालामुखी का आगमन होता है। सतर्क शैल पाई जाती है। जो हमारी सतर्क शैल है वो कहाँ पाई जाती है? वो रेगिस्तान में, नदी घाटी में या हिम नदी में पाई जाती है। तो वो हमारी रेगिस्तान में आखिर देखने को मिलती है। अभी मैंने आपको पढ़ा है कि चापझील यहाँ पाई जाती है। तो चापझील कहाँ पाई जाती है? हिम नदी पर, नदी घाटी में या रेगिस्तान में? तो वह पाई जाती है हमारी नदी घाटी में देखने को मिलती है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान कीजिए। क्या आप हिम नदी के बारे में बता सकते हैं कि हिम नदी क्या है? तो हिम नदी क्या है? बर्फ़ की नदी को हम हिम नदी कहते हैं। विसर्प क्या होता है? क्या आप बता सकते हैं विसर्प क्या है? नदियों को ही हम विसर्प कहते हैं, जो टेढ़ी मेढ़ी नदियाँ होती हैं, बताया था मैंने अभी। और पुलिन क्या होता है? पुलिन हमारा समुद्री तट होता है। और बालू टिब्बा, बालू टिब्बा एक प्रकार का हमारा रेगिस्तान होता है। और जल प्रताप क्या है? जल प्रपात क्या है? यह कठोर संसद शैल है। क्या है ये? कठोर संसद शैल। भूकंप कब आते हैं? पृथ्वी के कंपन से यहाँ पर भूकंप का सामना होता है। तो आइए कुछ इम्पोर्टेंट कारण के बारे में जानते हैं, किस प्रकार होते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, सबसे पहला क्वेश्चन है कि कुछ शैल कुछ शैल का क्षेत्रक के आकार में होने का क्या कारण होता है? तो इसका आंसर है, मरुस्थलीय भागों में पवन के साथ चलने वाली रेत में कर्ण मार्ग में पड़ने वाली चट्टानों के निचले हिस्से को अधिक घर्षित करती है। उनके हिस्सों को इन पवनों से काफ़ी घर्षण कम हो जाता है, इसलिए निचले हिस्सों की चट्टान काफ़ी घिस जाती है तथा ये चट्टानें क्षतिनुमा आकार की क्षतिनुमा आकार की क्षेत्रक शैल का निर्माण करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाढ़ बाढ़कृत मैदान उपजाऊ होते हैं, क्या कारण है? बाढ़ के साथ नदियाँ अपने तटों के आर पार अपने आसपास के क्षेत्रों को जलमग्न कर देती है, मतलब पानी से भर देती है। बाढ़ के बाढ़ के समय नदियों के साथ काफ़ी मात्रा में मलबा, अवसाद आते हैं। छोटे छोटे मिट्टी के टुकड़े या शैवाल के टुकड़े आ जाते हैं। इन अवसादों या मलबों को नदी में अपने आसपास के क्षेत्रों में जमा कर देती है। इन अवसादों या मलबों में काफ़ी मात्रा में ह्यूमस होता है कि बाढ़कृत मैदानों में अधिक उपजाऊ देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा कि नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री गुफा स्टैक स्टैक के रूप में परिवर्तित हो जाती है किन कारणों में? जिस प्रकार भी मैंने आपको बताया कि जो समुद्री समुद्री तरंगे के अपवर्तन और निक्षेपित तटीय स्थलाकृति बनाते हैं। समुद्री तरंगे लगातार शैवाल से टकराती रहती हैं, जो चट्टानें होती है उससे वो टकराती रहती हैं, ठीक है, जिसमें दरार विकसित होती है। समय के साथ साथ ये बड़ी और चौड़ी होती है, इनको समुद्री गुफा भी कहते हैं। इन गुफाओं के बड़े होने जाने पर इनमें से केवल छत की ही बचती है, जिसे हम तटीय मेहरबान कहते हैं, मेहराब कहते हैं। लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देती है, क्योंकि अक्सर वो उससे टकराती रहती है और केवल दीवार बचती है। दीवार जैसे इन आकृतियों को स्टॉक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भूकंप के दौरान इमारतें किस कारण से गिरती हैं? क्या आप इसका आंसर बता सकते हैं? भूकंप के दौरान पृथ्वी की सतह पर काफ़ी कंपन होती है और इन कंपन से मकान या दीवारें हिलने लगती है। हिलने से मकान या इमारतें गिरने लगती है। अधिकांश इमारतें भूमि राधी नहीं होती है। तो आइए बच्चों, मैंने आपके NCERT के अभ्यास से क्वेश्चन भी कवर करवा दिए। यदि आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you thank you for watching my video. Please subscribe my channel. अगर वीडियो पसंद आए तो, अगर नहीं पसंद आए तो आप अपना इम्पोर्टेंट सुझाव या सजेशन कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thank you watching my YouTube channel Shiksha with Asha.